इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ माइन ट्राप जो हमें आगे बढ़ने से रोकते हैं और इसकी वज़ा से हम लाइफ में कभी-कभी mentally block फिल करते हैं माइन ट्राप एक थौट पैटर्न होता है कि हम कैसे सोचते हैं, कैसे फिल करते हैं, कैसे डिस्टल लेते हैं अगर आप दिन भर लेजी फिल करते हैं, दिन भर रिल्स देखते हैं, दिमोटिवेटेड रहते हैं, कुछ काम करने का मन नहीं करता है तो इसका मतलब है कि आपने खुद को जाना नहीं है, खुद को पहचाना नहीं है, आपने अपना passion नहीं जाना है और life में आपका purpose clear दी है तो अगर आप चाते हैं कि आप अपना passion discover कर पाएं तो description में link है, आप वहाँ से join कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं Point No.1 Procrastination Procrastination का मतलब होता है काम को बार बार टालना जिसका result यह होता है कि हम अपने important काम को time पर complete नहीं कर पाते हैं इसकी वज़ाद से हम अपने goals को कभी achieve नहीं कर पाते हैं जैसे अगर कल आप कोई काम करने की सोचते हैं तो उसे कल करने की जगा अगले दिन या शायद कभी नहीं करते हैं यह एक winter trap है जो हमें किसी काम को तुरंट करने की जगा उसे कल करने के बारे में बताता है और फिर उसे कभी नहीं करने में बदल देता है इससे होता ये है कि हमारा कीमती समय हमारे हाथ से निकल जाता है जो कभी भी और किसी भी कीमत पर दुबारा वापस नहीं आ सकता इसलिए आज से जो भी काम करने की सोचें उसे तुरंथ शुरू करते हैं नमबर ट्यू, Fear of Failure Fear of Failure का मतलब होता है किसी काम को करने से पहले उसमें Fail होने का डर अगर आप किसी काम को करने से पहले उसमें Fail होने के डर से उसकाम को नहीं करते हैं तो आपकी Growth रुक शाथी है और Failure का डर एक ऐसा Mental Trap है जो आपको हमेशा कुछ नया करने से रोकता है इसलिए किसी भी काम को करने से कभी भी डरे नहीं जादा से जादा यहीं होगा कि आप उसमें फेल हो जाएंगी लेकिन अगर आपने डर किमारे किसी काम को करने की कोशिश ही नहीं की तो वो तो फेल होने से भी बुरा है इसलिए हमेशा किसी भी काम को करने से डरे नहीं है Point Number 3 Perfectionism Perfectionism का मतलब होता है किसी काम को बिलकुल perfect तरीके से करने की इच्छा रखना देखें अगर आप किसी भी काम को perfect करने की इरादे से किसी काम को करेंगे तो उस काम को आप कभी भी बड़ा नहीं कर पाएंगे क्योंकि कोई भी काम कभी भी perfect नहीं होता हर काम में कहीं न कहीं और कोई न कोई improvement होने की possibility हमेशा बनी रहती है इसलिए आपको जितना और जैसा भी काम आता है उसे वहीं से शुरू कर दीजिए और लगातार उसमें improvement करते रहेंगे क्योंकि अगर आप किसी भी काम को perfect होने का इंतजार करते रहेंगे तो उस काम को आप कभी शुरू नहीं कर पाएंगे तो बिना perfection का इंतजार किये काम को शुरू बीच की और लगातार improvements करते रहेंगे Point No.4 Fixed Mindset Fixed Mindset का मतलब होता है खुद के अंदर कमियां देखना जैसे कि मैं मोटा हूँ, मैं पतला हूँ, मैं दिखने में अच्छा नहीं हूँ मैं ये काम करने में अच्छा नहीं हूँ मेरे अंदर इस काम का talent नहीं है, मैं ये सीख नहीं सकता fix mindset वाले हमेशा नई चीज़ करने से डरते हैं और खुद को दूसरों से compare करते हैं उनको ऐसा लगता है कि हम खुद के अंदर नया बदलाओ नहीं ला सकते हैं वह हमेशा effort करने से बचने की कोशिश करते हैं अगर आपको life में कुछ बड़ा करना है अगर हमें अपनी life में कुछ बड़ा करना है तो हमें दूर की सोच रखनी होगी और आज के benefit को नहीं देखते हुए दूर के benefit के लिए काम करना होगा आज हो सकता है जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपको तुरन कोई फायदा मिल रहा हो लेकिन हो सकता है फ्यूचर में कोई फायदा ना मिले इसलिए अपनी सोच को बड़ा करें और दूर की सोचें ताकि आपके काम में हमेशा motivation बना रहें पॉइनमर्स 6 Comparing yourself to others का मतलब होता है खुद को किसी और इंसान से compare करना जब आप खुद को किसी और इंसान की गाड़ी, बंगला, पैसा या उसकी success से compare करते हैं तो आप खुद को निराश कर देते हैं जिसकी वज़य से आप अपने काम को बहतर तरीके से नहीं कर बाते हैं जब आप लगातार खुद को दूसरों से compare करते हैं तो आप अपने आपको अंदर से कमदोर कर रहे होते हैं और ये चीज आपको कुछ बड़ा नहीं करने देती जिसकी वज़य से आप कुछ बड़ा भी नहीं कर पाती इसलिए दूसरों से compare करनी की जगा खुद की instant पर ध्यान दे और अपने काम में लगातार improvements करते रहें Point No.7 Lack of Self Discipline Lack of Self Discipline का मतलब होता है खुद के उपर control ना होना जब किसी इनसान के अंदर Self Discipline की कमी होती है तो वह अपनी planning को कभी भी execute नहीं कर पाता और वह अपने काम को समय पर पूरा नहीं कर पाता और इसी reason की वज़ा से लोगों को failure कर सामना करना पड़ता है अगर आपको अपने life में कुछ बड़ा करना है तो आपको Self Discipline रखना होगा क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है अपने commitments को और अपने काम को पूरा करने के लिए इसलिए अपने उपर control लगें और अपने काम को टाइम पर पूरा करें Don't focus on one thing Don't focus on one thing का मतलब होता है किसी एक चीज़ पर focus ना कर पाना और ये दुनिया आपके काम से आपको शानी है लेकि लाइफ में लगातार हल चीज़ों में कुछ ना कुछ नया बदलाओ आता रहता है ताकि हम अपनी लाइफ को और आसान बना सके अपने काम को और बहतर बना सके और इसके लिए हमें लगतार नया बदलाओ करने बहुत जरूरी है ताकि हम चीजों को और भी बहतर ढंसे कर पाए इससे लाइफ में कोई भी नया बदलाओ आया तो उसे एक्सेप्ट करें ताकि आप लाइफ में और जादा आगे बढ़ पाए Point number chain Lack of Adaptability Lack of Adaptability का मतलब होता है जब आपके काम में या आपकी लाइफ में कोई नई शीज आती है तो उनको accept ना कर पाना अगर आपको किसी भी काम में बहतर बनना है तो आपको नया बदलाओ को adapt करना होगा ताकि आपकी growth हो सके और आप नई opportunity को पकर सके जब आप चीजों को जल्दी adapt नहीं करते हैं तो बहुत सारी opportunity आपके हाथ से निकल जाती है इसलिए हमिशा नए बदलाओ को और नई चीजों को adapt कीशे ताकि आपकी लाइफ में लगातार growth हो सके तो आपको यह वीडियो कैसी लगी comment box हमें ज़रूर बताए